नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है palmistry gyan चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि हस्तरेखा से भी जान सकते हैं कि शनि का दोष है कि नहीं। और इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक नई और रोचक जानकारी मिलने वाली है और ये वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे उसके लिए आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। आइए अपने हाथ की तीन मुख्य रेखाओं को देखते हैं। सबसे पहले ये हमारी जीवन रेखा। जीवन रेखा हमारे जीवन के होने वाले घटनाक्रम के बारे में बताती है। ये हमारी मस्तिष्क रेखा, हम किसी चीज़ को कितनी गहराइयों तक सोचते हैं उसके बारे में बताती है। ये हमारी हृदय रेखा, हम किसी के साथ कितना अटैचमेंट है उसके बारे में बताती है। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं शनि का दोष अगर आपके हाथ में है, जो उसका कारण बनता है कि जैसे भी हम कोई भी कार्य करते हैं उसमें हमें पूरी तरह से सफलता नहीं मिलती है, या कोई कार्य करते हैं तो उस वो कार्य पूरा क्यों नहीं हो पाता है और बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसी तरह से जैसे कि अगर आपकी शनि का दोष है तो उसको हम अपने इस भाग रेखा को शनि का नाम देते हैं। जैसे कि ये मान लो आपकी शनि की रेखा है और ये शनि का पर्वत है, ये उठा है और भाग रेखा भी आपकी प्रबल है, इसमें किसी प्रकार की कोई दोष मुक्त नहीं है, दोष नहीं है। तो आप अपने करियर में किसी भी क्षेत्र में हो, चाहे नौकरी हो, व्यवसाय हो, अपने कार्य करने की शैली किसी भी तरह की हो, तो आप करके आप उसमें एक बहुत बड़ी सफलता मिलती है। लेकिन अगर यही दोष पैदा करती है, जैसे मान लो आपके हाथ में ये हमारी शनि की फिंगर है और ये शनि की फिंगर टेढ़ी मेढ़ी हो और ये पर्वत जो है शनि का ये दबा हो, ये पर्वत दबा हो, क्या होता है, ये कहीं ना कहीं आपके शनि के दोष को व्यक्त करता है। अब आपको हर काम, कोई भी काम करेंगे आप तो उसमें क्या करेंगे, आपको सफलता नहीं मिलेगी, आपके काम में अड़चने आएंगी, आपके काम में रुकावटें आएंगी। अब ये शनि का पर्वत दबा है और ये आपकी भाग रेखा चाहे ही क्यों प्रबल न हो, लेकिन आपको उसमें सफलता नहीं मिलने वाली है, उसमें कामयाबी नहीं मिलने वाली है, कहीं ना कहीं शनि के दोष को प्रभावित कर रही है। अब इसी के साथ ही एक और हम साइन देखते हैं। अब ये भाग रेखा आपकी प्रबल है ये भाग रेखा प्रबल है, ये आपकी शनि के जो पर्वत है ये आपका दबा है। ये भी वही उसी चीज़ को दर्शाती है कि आपके भाग्य में आ, उतनी चीज़ें जो आप करना चाहते हो लाइफ में उतने सक्षम नहीं हो सकते आप। fate line तो है, आपकी भाग्य तो है, लेकिन शनि का जो पर्वत है ना वो दबा है, कहीं ना कहीं अस्त है, वो वो पावर देने के काबिल नहीं है। अब इसी की तरह एक और देखते हैं साइन। अब ये मान लो आपकी भाग रेखा चल रही है टूट के और ये शनि का पर्वत भी उठा है, कहीं ना कहीं ये भी शनि के दोष को दर्शा रही है। भाग्य तो आपका शनि का पर्वत तो उठा है, लेकिन भाग रेखा टूट के चलना मतलब आपके जो कैरियर में है रुकावट बनना, हर काम को उसमें दिक्कतें डालना, आपको उसमें सफलता न मिल पाना, ये कहीं ना कहीं शनि के दोष को दर्शाती है। तो दोस्तों इसी के साथ एक और साइन देखते हैं। आ, जैसे ये शनि का क्षेत्र है, इस पे तीन चार लाइनें इधर उधर जाना, ये क्या करती है, आपके काम में मन न लगना, किसी भी काम में हाथ डालना, उस काम में सफलता न मिल पाना, आपको कहीं ना कहीं इस शनि के दोष को प्रभावित करती है, आपके काम में रुकावट डालने का काम करती है। इसी तरह से अगर ये शनि के फिंगर पे ये काला तिल बनता है, ये बहुत बुरा संकेत माना जाता है, ये दुर्घटनाओं का कारण बनता है। अब इसके हम दोष जो हैं वो उसके उपाय बताते हैं। जैसे कि अगर आपके हाथ में ये दोष है, उसके लिए क्या करना चाहिए, आपको एक नारियल लेना चाहिए, वो भी सूखा, बिना पानी वाला। उसको आप काट लें, काट कर उसमें चीनी हो, शक्कर हो, मिश्री हो, उसमें डालकर आप जहाँ रहते हो उसके आसपास जहाँ पर कीड़ियाँ वगैरह रहती हों, चींटियाँ रहती हों, उसको एक गड्ढा बना के ये आप जो नारियल है उसमें दबा दें और उसमें मिट्टी डाल दें। और उसके बाद वो चींटियाँ, वो कीड़ियाँ जैसे जैसे वो खाना शुरू करेंगे, आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आएगा। और ये उपाय आपको सात शनिवार करने हैं। इस उपाय से आपको एक नया रास्ता नजर आएगा, आपको इसमें सफलता मिलना तय माना जाए।
और इसी के साथ एक उपाय है जो छोटा सा है ये, लेकिन काफ़ी कारगर है, अचूक उपाय है। आप सुबह उठ करके गाय को एक रोटी खिलाना है। वो रोटी आप कैसे खिलाएंगे? गाय को बिल्कुल नज़दीक से जाके अपने हाथ पे रखकर गाय को खिलाना है। गाय जब भी मुंह खोलती है, क्या होता है कि जैसे हम किसी का आशीर्वाद लेते हैं, उसके मुंह से एक वाइब्रेशन आएगी और वो वाइब्रेशन आपके सारे कष्टों को निकाल के बाहर फेंकेगी। तो दोस्तों, ये रही आज की हमारी वीडियो। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।